नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को NCERT book class twelfth Hindi गद्यांशों पर आधारित प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा, जो कि बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर करें। दोस्तों, पहला प्रश्न, भारतीय साहित्य में और इसलिए जीवन में भी इस पुष्प का प्रवेश और निर्गम दोनों ही विचित्र नाटकीय व्यापार है। ऐसा तो कोई नहीं कह सकता कि कालिदास के पूर्व भारतवर्ष में इस पुष्प का कोई नाम ही नहीं जानता था, परंतु कालिदास के काव्यों में यह जिस शोभा और सुकुमार का भार लेकर प्रवेश करता है वह पहले कहाँ था कहाँ था। उस प्रवेश में नववधु के गृह प्रवेश की भांति शोभा है, गरिमा है, पवित्रता है और सुकुमारता है। फिर एकाएक मुसलमानी सल्तनत की प्रतिष्ठा के साथ ही साथ यह मनोहर पुष्प साहित्य के सिंहासन से चुपचाप उतार दिया गया। नाम तो लोग बाद में भी लेते थे, पर उसी प्रकार जिस प्रकार बुद्ध विक्रमादित्य का अशोक को जो सम्मान कालिदास से मिला वह अपूर्व था। पहला प्रश्न, उपयुक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। आंसर, पाठ का नाम अशोक का फूल, लेखक का नाम आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी। दूसरा क्वेश्चन, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। भारतीय साहित्य में और इसलिए जीवन में भी इस पुष्प का प्रवेश और निर्गम दोनों ही विचित्र नाटकीय व्यापार है। ऐसा तो कोई नहीं कह सकता कि कालिदास के पूर्व भारतवर्ष में इस पुष्प का कोई नाम ही नहीं जानता था, परंतु कालिदास के काव्यों में यह जिस शोभा और सुकुमार का भार लेकर प्रवेश करता है वह पहले कहाँ था। आंसर, रेखांकित अंश की व्याख्या। आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी जी अशोक के फूल के बारे में बताते हुए कह रहे हैं कि भारतीय साहित्य वाङ्मय और भारतीय जीवन में अशोक के फूल का प्रवेश और फिर विलुप्त हो जाना विचित्र नाटकीय स्थिति के दृश्य है। कालिदास ने अपने काव्य में इस पुष्प को सर्वाधिक महत्व प्रदान किया है। कालिदास के काव्य में यह पुष्प जिस सुंदरता और सुकुमारता के साथ वर्णित होता है वैसा उनके पूर्ववर्ती किसी कवि ने काव्य में नहीं होता। तीसरा क्वेश्चन, अशोक का पुष्प कालिदास के महाकाव्य में किस भांति शोभा पाता है? आंसर, अशोक का पुष्प कालिदास के महाकाव्य में नववधू के गृह प्रवेश की भांति शोभा पाता है। क्वेश्चन चार, अशोक के पुष्प को कब साहित्य के सिंहासन से उतार फेंका गया? आंसर, अशोक के पुष्प मुसलमानी सल्तनत की प्रतिष्ठा के साथ साथ ही साहित्य के सिंहासन से चुपचाप उतार फेंका गया। क्वेश्चन पाँच, लेखक ने किसे विचित्र नाटकीय व्यापार बताया है? आंसर, लेखक ने भारतीय साहित्य और भारतीय जीवन के अशोक के पुष्प के प्रवेश और निर्गम को विचित्र नाटकीय व्यापार बताया है।
प्रश्न दो, कहते हैं दुनिया बड़ी भुलक्कड़ है, केवल उतना ही याद रखती है जितने से उसका स्वार्थ सत्ता है, बाकी को फेंक कर आगे बढ़ जाती है। शायद अशोक से उसका स्वार्थ नहीं सधा, क्यों उसे वह याद रखती? सारा संसार स्वार्थ का अखाड़ा ही तो है। पहला क्वेश्चन, उपयुक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। आंसर, पाठ का नाम अशोक के फूल, लेखक का नाम आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी। दूसरा क्वेश्चन, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। कहते हैं दुनिया बड़ी भुलक्कड़ है, केवल उतना ही याद रखती है जितने से उसका स्वार्थ सत्ता है, बाकी को फेंक कर आगे बढ़ जाती है। आंसर, रेखांकित अंश की व्याख्या। द्विवेदी जी कहते हैं कि यह संसार बड़ा स्वार्थी है, वह उन्हीं बातों को याद रखता है जिससे उसका कोई स्वार्थ सिद्ध होता है, अन्यथा व्यर्थ ही स्मृतियों से यह अपने आप को बोझिल नहीं बना बनाना चाहता। यह उन्हीं वस्तुओं को याद रखता है जो उसके दैनिक जीवन की स्वार्थ पूर्ति में सहायता पहुंचाती है। बद, बदलते समय की पुष्टि में अनुपयोगी होने से यदि कोई वस्तु उपेक्षित हो जाती है तो यह उसे भूलकर आगे बढ़ जाता है। प्रश्न तीन, अशोक को विस्मृत करने का आधार किसे माना जाता है? आंसर, अशोक को विस्मृत करने का आधार स्वार्थ वृद्धि को माना जाता है। चौथा प्रश्न, लेखक ने दुनिया का किस तरह का व्यवहार बताया है? आंसर, लेखक ने दुनिया का व्यवहार को इस तरह का बताया है कि यह केवल उतना ही याद रखती है जितना जितने से उसका स्वार्थ सत्ता है, बाकी को फेंक कर आगे बढ़ जाती है। क्वेश्चन पाँच, स्वार्थ का अखाड़ा किसे कहा गया है? आंसर, सारे संसार को स्वार्थ का अखाड़ा कहा गया है। प्रश्न तीन, मुझे मानव जाति की दुर्दम निर्मम धारा के हजारों वर्ष का रूप साफ दिखाई दे रहा है। मनुष्य की जीवनी शक्ति बड़ी निर्मम है। वह सभ्यता और संस्कृति के वृथा मोहों को रोनती चली आ रही है। न जाने कितने धर्मचारों, विश्वासों, उत्सवों का व्रतों को धोती बहाती यह जीवन धारा आगे बढ़ती है। संघर्षों से मनुष्य ने नई शक्ति पाई है। हमारे सामने समाज का आज जो रूप है वह न जाने कितने ग्रहण और त्याग का रूप है। देश और जाति की विशुद्ध संस्कृति केवल बाद की बात है। पहला प्रश्न, उपयुक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। आंसर, पाठ का नाम अशोक के फूल, लेखक का नाम आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी। दूसरा प्रश्न, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। मुझे मानव जाति की दुर्दम निर्मम धारा के हजारों वर्ष का रूप साफ दिखाई दे रहा है। मनुष्य की जीवनी शक्ति बड़ी निर्मम है। आंसर, रेखांकित अंश की व्याख्या। आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी जी कह रहे हैं कि मानव जाति के विकास के हजारों वर्षों के इतिहास के मम मनन और चिंतन के परिणाम स्वरूप उन्होंने जो अनुभव किया है वह यह है कि मनुष्य में जो जीविका है वह अत्यधिक निर्मम और मोह माया के बंधनों से रहित है। सभ्यता और संस्कृति के जो कतिपय व्यर्थ बंधन या मोह थे, उन सबको रौंदती हुई वह सदैव आगे बढ़ती चली गई। प्रश्न तीन, मनुष्य की जीवन शक्ति को निर्मम क्यों बताया गया है? आंसर, मनुष्य की जीवन शक्ति को निर्मम इसलिए बताया गया है क्योंकि वह सभ्यता और संस्कृति के वृक्षा मोहों को रोनती हुई चली आ रही है। क्वेश्चन चार, लेखक ने किसे बात की बात बताया है? आंसर, देश और जाति की अशुद्ध संस्कृति को बात की बात बताया है। प्रश्न पाँच, ग्रहण और त्याग का रूप क्या है? आंसर, वर्तमान समाज का रूप न जाने कितने ग्रहण और त्याग का रूप है। प्रश्न चार, अशोक का फूल तो उसी मस्ती में हंस रहा है, पुराने चित्त से इसको देखने वाला उदास होता है, वह अपने को पंडित समझता है। पंडिताई भी एक बोझ है, जितनी ही भारी होती है उतनी ही तेजी से डुबाती है। पहला क्वेश्चन, उपयुक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। पाठ का नाम अशोक का फूल, लेखक का नाम आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी। क्वेश्चन दो, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। पंडिताई भी एक बोझ है, जितनी ही भारी होती है उतनी ही तेजी से डुबाती है। आंसर, रेखांकित अंश की व्याख्या, पंडित्य अर्थात विद्वता भी एक भार है, यह जितनी भारी होती है उतनी ही तेजी से मनुष्य को डुबाती है। विद्वता अहंकार को उत्पन्न करती है और अहंकार मनुष्य के विनाश का कारण होता है। तो जितना बड़ा विद्यमान होता है वह उतना ही बड़ा अहंकारी भी होता है। रावण का उदाहरण हमारे समक्ष है, उस जैसा विद्यमान धरती पर शायद ही पैदा हुआ हो, लेकिन उसके अहंकार ने उसका सर्वनाश कर दिया। क्वेश्चन तीन, अशोक को देखकर कौन उदास होता है? आंसर, अशोक को पुराने चित्र से देखने वाला उदास होता है। क्वेश्चन चार, उपयुक्त गद्यांश के माध्यम से लेखक विद्वता के बारे में जन सामान्य को क्या संदेश देना चाहता है? आंसर, उपयुक्त गद्यांश के माध्यम से लेखक संदेश देना चाहता है कि विद्वता को सहज और जीवन का अंग होना चाहिए, जिससे वह शक्ति का उत्थान और प्रेरित करेगी। क्वेश्चन पाँच, प्रस्तुत गद्यांश का आशय स्पष्ट कीजिए। आंसर, प्रस्तुत गद्यांश का आशय यह है कि व्यक्ति को अपने उत्थान से उत्साहित और पतन से निरुत्साहित नहीं होना चाहिए। प्रत्येक स्थिति में समभाव में रहना चाहिए। अगर आप लोगों को video acchi lage तो video को like करें, share करें, comment करें और next video के लिए channel को subscribe जरूर करें। Thank you for watching.